नमस्कार, स्वागत है आपका। कैसे हैं आप लोग? आप लोग मैं उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बढ़िया चल रही होगी। साथियों, आज हम देखेंगे मध्य प्रदेश प्रारंभिक परीक्षा का जो सिलेबस है उसका यूनिट टेन, उसके यूनिट टेन के जिसमें संवैधानिक आयोग, गैर संवैधानिक आयोग, सांविधिक आयोग, इन सब के बारे में बात की गई है। ये हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक महत्वपूर्ण यूनिट है, यूनिट टेन। आज हम उसी में से देखेंगे, हम भारत निर्वाचन आयोग के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम धीरे-धीरे सभी आयोग के बारे में पढ़ते हुए चलेंगे। तो Competition Community की टीम के साथ जुड़िए आप। आपका Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में सर्वदा स्वागत है, हमेशा स्वागत है। तो आज जो हम यूनिट टेन का पहला चैप्टर है, पहला टॉपिक है, वो क्या है? भारत निर्वाचन आयोग। आज हम भारत निर्वाचन आयोग के बारे में देखेंगे। आप देखें भारत निर्वाचन आयोग, Election Commission of India, Election Commission of India के बारे में हम बात करेंगे। तो आप ये देख रहे हैं भारत निर्वाचन आयोग का लोगो, ये उसका निर्वाचन जो सदन है उसकी जो लोगों में आपको पिक्चर में ये दिख रहा होगा। भारत निर्वाचन आयोग कैसी संस्था है, भारत निर्वाचन आयोग का क्या संवैधानिक प्रावधान है, भारत निर्वाचन आयोग क्या काम करता है और भारत निर्वाचन आयोग गठन की आवश्यकता क्यों पड़ी, ये संस्था गठित क्यों की गई, इन सब के बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो आइए हम आगे बढ़ते हैं और पढ़ना शुरू करते हैं। भारत निर्वाचन आयोग, भारत निर्वाचन आयोग इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कैसा निकाय है? संवैधानिक निकाय है। जब संवैधानिक निकाय की बात करते हैं तो हमारे मन में पहला प्रश्न ये आता है कि आखिर संवैधानिक निकाय होता क्या है। तो संवैधानिक निकाय से आशय साथियों ये है कि जब भी हम संवैधानिक निकाय की बात करेंगे उस समय हमारे दिमाग में ये क्वेश्चन आता है कि आखिर संवैधानिक निकाय होता क्या है। तो संवैधानिक निकाय वह निकाय होता है जिसका भारतीय संविधान के किसी विशेष भाग या किसी विशेष अनुच्छेद में वर्णन किया गया हो। तो भारत निर्वाचन आयोग का वर्णन भारतीय संविधान के भाग पंद्रह से जो आर्टिकल है तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस, उनमें इसका वर्णन किया गया है। इस आधार पर यह एक संवैधानिक निकाय है। हम आगे उन आर्टिकल्स में, किन आर्टिकल्स में किस चीज के बारे में बात की गई है वो विस्तार से आगे पढ़ेंगे, विस्तार से देखेंगे। अब अगर बात करें भारत निर्वाचन आयोग के गठन की, कि इसका गठन कब हुआ, इसकी आवश्यकता कब पड़ी, ये स्थापित कब हुआ, तो पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत निर्वाचन आयोग का गठन किया गया। संविधान के भाग हमने आपको बताया कि इसकी संवैधानिक व्यवस्था क्या है, इसका संवैधानिक वर्णन कहाँ है, तो वो भाग पंद्रह के जो आर्टिकल तीन सौ चौबीस है, तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस तक में इसका वर्णन किया गया है। भारत निर्वाचन आयोग का वर्णन किया गया है। अखिल भारतीय संस्था है भारत निर्वाचन आयोग। अखिल भारतीय संस्था से आशय ये है कि ये चाहे जितनी केंद्र के लिए है उतनी राज्य के लिए है, ये किसी प्रकार का भेदभाव नहीं, ये केंद्र और राज्य सरकार को मिलकर काम करती है और उनका सहयोग करती है। ये एक अखिल भारतीय संस्था है। स्थायी व स्वतंत्र संवैधानिक निकाय है। मैंने आपको बताया ही कि ये एक संवैधानिक निकाय है, ये स्थायी है, ये परमानेंट बॉडी है और ये स्वतंत्र निकाय है, इसमें किसी प्रकार का बाहरी हस्तक्षेप नहीं है। हालांकि साथियों, कोई भी आयोग इस समय इनकी प्रासंगिकता पर कई बार सवाल उठते हैं, पर हमको उन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं देना है। हम अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे और उनमें स्वतंत्र व संवैधानिक और स्थायी निकाय है भारत निर्वाचन आयोग। हम जब मेंस में पढ़ेंगे तब उसकी आलोचना और समालोचना के बारे में पढ़ेंगे, वो कोई भी आयोग हो। अब इसका उद्देश्य क्या है? क्योंकि कोई भी अगर आयोग गठित होता है तो उसका कुछ न कुछ उद्देश्य है, वो बिना उद्देश्य के तहत तो गठित होता नहीं है। तो इसका उद्देश्य अनुच्छेद 324 में आप जानते हैं कि संसद, राज्य विधानमंडल, राष्ट्रपति व उपराष्ट्रपति के निर्वाचन का काम, जो भारत निर्वाचन आयोग का जो मुख्य कार्य है उसका कार्य है चुनाव कराने का। अब ये किन किन संस्थाओं का चुनाव कराता है, किन का चुनाव कराता है? तो ये संसद का चुनाव, संसद में लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति का चुनाव, उपराष्ट्रपति का चुनाव और राज्य स्तर पर विधानसभा, विधान परिषद का चुनाव, क्योंकि हम कई हमारे भारत के कई राज्यों में विधान परिषद भी है, उन सबका कराने का काम लगभग छह राज्यों में विधान परिषद है, उनका इलेक्शन कराने का काम कौन करता है? तो भारत निर्वाचन आयोग करता है। और किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 324 में ऐसा संवैधानिक प्रावधान है। उनका निर्वाचन भी कराता है, नियंत्रण और संचालन और निर्देशन, इन सबका काम कुल मिला के निर्वाचन से संबंधित सारे काम कौन करता है? भारत निर्वाचन आयोग। इन इन राष्ट्रपति, संसद, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद और राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, इनके चुनाव कराने का काम कौन करता है? भारत निर्वाचन आयोग करता है। देश में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव हो, क्योंकि आप जानते हैं कि भारत एक सबसे बड़ा लोकतंत्र का दावा करता है। भारत हमारा एक लोकतांत्रिक देश है और किसी भी लोकतांत्रिक देश में ये महत्वपूर्ण हो जाता है कि निष्पक्ष और समयबद्ध तरीके से चुनाव हो, निष्पक्ष चुनाव हो, किसी प्रकार का भेदभाव ना हो, उसके लिए भारत निर्वाचन आयोग काम करता है। तो लोकतंत्र में एक सुव्यवस्थित चुनाव के लिए, चुनाव कराने के लिए एक बॉडी का गठन किया गया है और वो है भारत निर्वाचन आयोग। इसका गठन 25 जनवरी 1950 को किया गया। आइए हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला। अब हम देखते हैं संरचना क्या है इसकी। संरचना क्या है भारत निर्वाचन आयोग की, कैसी संस्था है, इसकी क्या संरचना है। संरचना बहु सदस्यीय निकाय है। बहुसदस्यीय निकाय से तात्पर्य यह है कि इसमें एक से अधिक लोग काम करते हैं, एक से अधिक लोगों का ये निकाय है। तो इसमें वर्तमान में तीन सदस्यीय निकाय है भारत निर्वाचन आयोग।
एक मुख्य आयुक्त है और दो अन्य आयुक्त इसके अंतर्गत काम करते हैं। 1989, अगर हम इसकी जो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि रही उसके बारे में बात करें तो वर्तमान की संरचना के बारे में मैंने आपको बताया कि इसमें एक मुख्य आयुक्त और दो अन्य आयुक्त होते हैं। इसके पहले, वर्तमान से पहले, मतलब आज जब हम बात कर रहे हैं इसके पहले की इसकी क्या संरचना थी उसके बारे में देखते हैं। तो जो 1989, 1989 तक जब से इसका गठन हुआ 1950 में, उसके बाद से ये 1989 तक एक सदस्यीय निकाय रहा है, एक सदस्यीय निकाय रहा है भारत निर्वाचन आयोग। और वर्तमान में ये तीन सदस्यीय निकाय है जिसमें एक मुख्य आयुक्त और दो अन्य आयुक्त होते हैं। 1990 में, 1989 में ये तीन सदस्यीय निकाय बना और उसके बाद 1990 में पुनः, पुनः इसको एक सदस्यीय कर दिया गया और 1993 में ये तीन सदस्यीय कर दिया गया। अब आप ये सोचें कि इसका करने का अधिकार किसको है, तो राष्ट्रपति जी ऐसा कर सकते हैं जब उनको ये लगेगा कि अब इस आयोग में इतने सदस्य जो वर्तमान में कार्य कर रहे हैं उनसे काम नहीं चल रहा है, कार्यभार अतिरिक्त है, तो राष्ट्रपति जी के पास ये शक्ति है कि वो इनकी संख्या में वृद्धि कर सकते हैं। और राष्ट्रपति जी को ये पहली बार कब लगा, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन पूछता है कि पहली बार भारत निर्वाचन आयोग बहुसदस्यीय निकाय कब बना, तो आप बताएंगे कि 1989 में पहली बार भारत निर्वाचन आयोग बहुसदस्यीय निकाय बना। उसके बाद ऐसा महसूस हुआ होगा कि एक सदस्यीय निकाय से ही काम चलेगा, तो एक सदस्यीय निकाय से कर दिया गया और 1993 में तीन सदस्यीय निकाय कर दिया गया। अब आपके मन में एक सवाल आना चाहिए कि आखिर ये 1989 में तीन सदस्यीय क्यों किया गया। तो हुआ क्या कि इकसठवां संविधान संशोधन हुआ कब, 1988 में। उसमें ये प्रावधान किया गया जो वयस्क मताधिकार की आयु थी अठारह इक्कीस वर्ष पहले, उसको घटा करके कम करके 18 वर्ष कर दिया गया और तब मतदाताओं की वृद्धि हो गई और उन्हीं सबको सामंजस्य बिठाने के लिए ऐसा लगा राष्ट्रपति जी को निर्वाचन आयोग में अन्य सदस्यों की आवश्यकता महसूस हुई और वो 1988 में जो इकसठवां संविधान संशोधन हुआ उसका इम्प्लीमेंट की अगर बात करें तो 1989 में हुआ था। उन्हीं सब चीज़ों को लेकर के पहली बार 1989 में तीन सदस्यीय निकाय किया गया और जैसा फिर हमने चर्चा करी ही 90 में फिर एक सदस्यीय और 1993 में पुनः तीन सदस्यीय आयोग, तीन सदस्यीय निकाय कर दिया गया। तो आपने ये इसकी जो बैकग्राउंड है, जो इसकी पृष्ठभूमि है, उसके बारे में समझा। अब हम देखते हैं अनुच्छेद 324 का सब आर्टिकल 2 क्या कहता है।
ये कहता है कि निर्वाचन आयोग, मुख्य निर्वाचन आयुक्त और उतने अन्य निर्वाचन आयुक्त से जितने राष्ट्रपति तय करे गठित होगा। मैंने आपको बताया ही कि इनमें वृद्धि करने का काम कौन कर सकता है, किसको ये संवैधानिक शक्ति है, तो वो राष्ट्रपति जी को है ऐसा शक्ति। अब हम देखें इनकी नियुक्ति। अगर हमारा भारत निर्वाचन आयोग है तो वो तीन सदस्यीय निकाय है, हमने जाना, तो तीन सदस्यीय निकायों में इनके जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं और जो अन्य आयुक्त हैं उनकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो नियुक्ति व सेवा शर्तें नियुक्ति राष्ट्रपति जी करते हैं और सेवा शर्तों का निर्धारण का काम भी राष्ट्रपति जी करते हैं। और किस आर्टिकल के तहत करते हैं, किस अनुच्छेद के तहत करते हैं, तो अनुच्छेद 324 फाइव के तहत ऐसा उनको अधिकार है। लेकिन राष्ट्रपति जी ऐसे मनमाने ढंग से इतने स्वतंत्र नहीं हैं कि वो अकेले ऐसा कर सके। वो कैसे करते हैं? राष्ट्रपति जी निर्धारित करते हैं। और कैसे निर्धारित करते हैं? संसद द्वारा बनाई गई विधि के अधीन। संसद जो नियम तय करती है उसी के अधीन राष्ट्रपति जी को ये अधिकार है कि वो इनकी सेवा शर्तें तय करें और इनकी नियुक्ति करें। नियुक्ति करने का काम, सेवा शर्तें निर्धारित करने का काम अगर आपके एग्जाम में पूछता है कि कौन करता है, तो वो राष्ट्रपति जी करते हैं। तीनों के पास, तीनों के पास, तीनों का मतलब यहाँ ये है कि चाहे वो मुख्य निर्वाचन आयुक्त हो या दो अन्य आयुक्त हैं, इन तीनों की जो समान शक्तियां हैं, वेतन हैं और भत्ते हैं, इनके वेतन भत्ते और शक्तियां एक समान हैं। भारत निर्वाचन आयोग जो तीन सदस्यीय निकाय है, उनके तीनों सदस्यों का चाहे वेतन भत्तों की बात करें या उनके शक्तियों की बात करें, वो एक समान रूप से है। और वो है कैसे? सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश होते हैं उनके समान है। अगर हम वर्तमान में इनकी वेतन की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट के जो अन्य न्यायाधीश हैं उनकी वेतन, जो उनका पेमेंट है, उनका मासिक वेतन है वो 2.5 लाख है। वही वेतन किनका है? भारत निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य आयुक्तों का, जो तीन सदस्यीय हैं। नियुक्ति के बाद एक महत्वपूर्ण पॉइंट, नियुक्ति के बाद अलाभकारी परिवर्तन नहीं। अगर जब नियुक्ति हुई है, जिस समय निर्वाचन आयुक्त में, निर्वाचन आयोग में इन सदस्यों की नियुक्ति की गई है, उस समय जो इनकी पद, जो इनका वेतन है, जो इनके अन्य भत्ते हैं या अन्य सुविधाएं हैं, अन्य सेवा सुविधा है, उनमें किसी प्रकार का अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जाएगा। अलाभकारी परिवर्तन से आशय ये है कि उनमें किसी प्रकार की कमी नहीं की जाएगी।
अगर एग्जाम्पल के लिए हम देखें कि आज अगर जब नियुक्ति हो रही है निर्वाचन आयुक्त की, उस समय इनका पेमेंट ढाई लाख है, तो उसको कम करके दो नहीं किया जा सकता इनकी कार्यकाल के दौरान, इनकी कार्यकाल की अवधि पर, इनकी पदावधि के समय। अलाभकारी कमी नहीं की जा सकती किसी प्रकार की, वो वेतन की ही बात नहीं है, अन्य सेवा शर्तें जो भी इनको सुविधाएं मिलती हैं उनमें किसी भी प्रकार की कमी नहीं की जा सकती। तीनों में अगर मतभेद हो, क्योंकि ये तीन सदस्यीय निकाय है, भारत निर्वाचन आयोग तीन सदस्यीय निकाय है, अगर इनमें कोई भी प्रस्ताव आता है तो उनमें अगर निर्णय लेने की बात होती है तो बहुमत के आधार पर निर्णय होगा। अर्थात अगर तीन सदस्यीय निकाय है तो जिस निर्णय के जिस पक्ष में दो लोग रहेंगे वही मान्य होगा, बहुमत के आधार पर निर्णय की बात की गई। आइए हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कार्यकाल व पदावधि। कार्यकाल व पदावधि इनकी क्या होती है। नियुक्ति की बात हमने कर ली, सेवा शर्तों की बात हमने कर ली, अब हम देखते हैं कार्यकाल व पदावधि के बारे में। इनका कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो, छह वर्ष का कार्यकाल हो जाए या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले इनमें से हो जाए, तब तक के लिए कार्यकाल किनका रहता है? भारत निर्वाचन आयोग के तीन सदस्य जो हैं, मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो अन्य आयुक्त, उनका कार्यकाल रहेगा छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो जाए। अगर, अगर इनको लगे कि हमको कार्यकाल के दौरान ही त्याग पत्र देना है, अपना कार्यकाल खत्म होने से पहले ही सेवानिवृत्ति अगर ये चाहते हैं, तो ये क्या करेंगे, किसी भी समय हस्ताक्षरित त्याग पत्र किसको दे सकते हैं, राष्ट्रपति जी को ये अपना त्याग पत्र दे सकते हैं। अनुच्छेद 324 का सब आर्टिकल 5 ये कहता है, अगर हटाने की बात आए, एक तो इनका कार्यकाल खत्म होने पर ही ये हट सकते हैं या ये स्वेच्छा से चाहें तो हट सकते हैं, लेकिन अगर ये नहीं चाहते और इनको हटाना है तो क्या प्रक्रिया अपनाई जाएगी, उसी के बारे में बात करता है अनुच्छेद 324 का सब आर्टिकल 5। इनको हटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के समान प्रक्रिया से हटा सकता है, और कौन हटाएगा, राष्ट्रपति जी हटाएंगे। अब यहाँ बात आई सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के समान प्रक्रिया, तो अब हम समझें कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों को हटाने के लिए क्या प्रक्रिया होती है। तो सदन के जो संसद का सदन है उसमें विशेष बहुमत से प्रस्ताव पारित होने पर किनको हटाया जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों को, और उसी आधार पर किसको हटाया जाएगा, भारत निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाया जाएगा। महाभियोग जैसी प्रक्रिया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों को हटाने के लिए महाभियोग जैसी प्रक्रिया की बात की गई है। लेकिन आप याद रखें कि निर्वाचन आयुक्त के जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं उनको हटाने के लिए महाभियोग शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, महाभियोग जैसी प्रक्रिया की बात की गई है। इसको लेकर के एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। आपसे पूछा जाएगा कि महाभियोग प्रक्रिया के आधार पर हटाया जा सकता है क्या? आप कहेंगे कि नहीं, महाभियोग जैसी प्रक्रिया के अनुसार उनको हटाया जा सकता है। इनको हटाने का जो संवैधानिक प्रावधान है, जो लिखा है, वो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों को जैसे हटाया जाता है वैसे इनको भी हटाया जाएगा। अगर हम अन्य आयुक्तों की बात करें, ये तो हमने मुख्य निर्वाचन आयुक्त की बात कर ली। अगर अन्य आयुक्तों की बात करें कि अन्य आयुक्तों को कैसे हटाया जा सक-, जा सकता है, तो ये निर्वाचन आयोग में एक तरह से आलोचना कह सकते हैं, क्योंकि अन्य आयुक्तों को हटाने के लिए केवल राष्ट्रपति किसके मुख्य निर्वाचन आयुक्त के सिफारिश पर राष्ट्रपति हटा सकता है। अगर मुख्य निर्वाचन आयुक्त को ये लगा कि इनको हटाना है तो वो राष्ट्रपति जी से सिफारिश करेंगे और राष्ट्रपति जी इनको हटा सकते हैं। अब हम देखें निर्वाचन आयोग की कार्य व शक्तियों के बारे में समझें। निर्वाचन आयोग का कार्य क्या है और इनकी शक्तियां क्या हैं। तो परिसीमन, अब परिसीमन से क्या आशय है? परिसीमन करने का काम इनका होता है। परिसीमन से मतलब ये है, परिसीमन का काम ये है, परिसीमन आयोग का गठन होता है। अभी तक अगर हम बात करें आपके प्रीलिम्स के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो अभी तक चार बार, चार बार परिसीमन आयोग का गठन हो चुका है और पहली बार उन्नीस सौ बावन में परिसीमन आयोग का गठन हुआ था। परिसीमन आयोग का काम ये होता है कि चाहे वो जनसंख्या के हिसाब से निर्वाचन क्षेत्रों का निर्धारण करते हैं, चाहे लोकसभा क्षेत्र का हो या विधानसभा क्षेत्र का हो, इनके निर्धारण का काम, क्योंकि जैसे ही जनसंख्या जनगणना होती है उसके बाद परिसीमन आयोग का गठन होता है। अभी तक चार बार परिसीमन आयोग का गठन हो चुका है। पहली बार उन्नीस सौ बावन में, उसके बाद उन्नीस सौ तिरसठ में और उसके बाद उन्नीस सौ तिहत्तर में और उसके बाद दो हज़ार दो में परिसीमन आयोग का गठन किया जा चुका है। तो अभी तक अगर आपके एग्जाम में पूछता है कि कितनी बार परिसीमन आयोग का गठन हुआ, तो आप बताएंगे कि चार बार परिसीमन आयोग का गठन हो चुका है। और कब कब हुआ, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, इनमें से कई बार पूछ लेगा सन देके कि इनमें से कब परिसीमन आयोग का गठन नहीं हुआ, तो आप इनको याद रखें कि सबसे पहली बार उन्नीस सौ बावन में, उसके बाद उन्नीस सौ तिरसठ में, उसके बाद उन्नीस सौ तिहत्तर में और उसके बाद अंतिम बार दो हज़ार दो में परिसीमन आयोग का गठन किया जा चुका है। आइए दूसरा पॉइंट की बात करें तो राजनीतिक दलों को मान्यता और चुनाव चिन्ह देने का काम कौन करता है? निर्वाचन आयोग। हमने इसके पहले चर्चा ही करी कि निर्वाचन आयोग का जो महत्वपूर्ण काम है, निर्वाचन आयोग का जो एक विशेष काम है, जो प्रमुख काम है, वो निर्वाचन कराने का, चुनाव कराने का है। तो चुनाव कराने में कौन भाग लेगा, कौन सा राजनीतिक दल राष्ट्रीय राजनीतिक दल है, कौन क्षेत्रीय राजनीतिक दल है, इन दलों का क्या चुनाव चिन्ह होगा। और कई बार जब चुनाव होते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पाँच साल में इलेक्शन होने का प्रावधान है, चाहे वो राष्ट्रपति जी का हो, उपराष्ट्रपति जी का हो, या संसद का चुनाव हो, या विधानसभा विधानमंडल में चुनाव का हो, पाँच साल की अवधि पर चुनाव होता है। तो वो जब चुनाव होते हैं, उनका समय सारणी तय करना, उनकी तिथियां तय करना कि कब कहाँ कैसे चुनाव होगा, इन सब का काम निर्वाचन आयोग करता है। और अभी हाल ही की अगर बात करें तो पांच राज्यों में चुनाव हुए हैं, चाहे उत्तर प्रदेश हो, उत्तर प्रदेश के साथ साथ हमने देखा कि गोवा में चुनाव हुआ, गोवा के साथ साथ हमने अन्य राज्यों में भी देखा कि चुनाव हुए, पंजाब में चुनाव हुआ, अभी पांच राज्यों में चुनाव हुए, उत्तराखंड में चुनाव हुआ। तो इसी प्रकार के जो चुनाव समय समय पर होते हैं, उनको कंडक्ट कराने का, उन राजनीतिक दलों का कि कौन सा किस स्तर का राजनीतिक दल है, इन सब के निर्धारण का काम कौन करता है, तो वो निर्वाचन मुख्य निर्वाचन आयुक्त के साथ पूरी संस्था भारत निर्वाचन आयोग करता है, तय करता है। निर्वाचन तिथि, समय सारणी का निर्धारण मैंने आपको बताया ही। आचार संहिता, आचार संहिता ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। जब भी हमारे यहाँ कोई चुनाव होता है उस समय आचार संहिता लागू करने का काम कौन करता है? भारत निर्वाचन आयोग अपने स्तर पर, अगर वो पंचायत स्तर या नगर पालिका स्तर पर हो, उस समय राज्य निर्वाचन आयोग काम करता है। तो आचार संहिता से मतलब क्या है? आचार संहिता से तात्पर्य यह है कि निष्पक्ष चुनाव कराया जा सके, किसी प्रलोभन, किसी भी प्रकार का राजनीतिक हस्तक्षेप ना हो, वोटर्स पर किसी प्रकार का प्रलोभन ना डाला जा सके, एक सुनिश्चित और संवैधानिक प्रक्रिया के तहत एक निष्पक्ष चुनाव हो सके, उसके लिए आचार संहिता लागू की जा सक की जाती है। और आचार संहिता में ऐसे बहुत सारे नियम हो, चाहे वो प्रचार करने की समय अवधि हो, चाहे जो प्रत्याशी हैं उनके की चुनाव में वो कितना फंड खर्च करेंगे, कैसे पैसे खर्च करेंगे, कैसे चुनाव प्रचार करेंगे, उनको ये सब निर्धारण करने का काम आचार संहिता के तहत कर दिया जाता है। और उस समय जो होता है कि किसी प्रकार का जो स्थापित उस समय राज्य सरकार है, किसी प्रकार का ऐसा राजनीतिक प्रलोभन नहीं दे जिससे मतदाता प्रभावित हों, इसका काम आचार संहिता के तहत तय कर दिया जाता है और वो तय करने का काम भारत निर्वाचन आयोग का है। संसद या राज्य विधानमंडल के सदस्यों की निर्हरता पर सवाल।
अगर संसद के सदस्यों की बात करें या राज्य विधानमंडल के अंतर्गत सदस्यों की बात करें तो उनकी निर्हता, अयोग्यता, ऐसे कौन सी चीजें हैं जो उनकी अयोग्यता के अंतर्गत आएंगी, उनके निर्धारण करने का काम भी कौन करता है? भारत निर्वाचन आयोग करता है। अब हम देखते हैं विवरण संबंधी अनुच्छेद। अगर हमने इतनी सब बात की भारत निर्वाचन आयोग के बारे में देखा तो ये किन किन संवैधानिक प्रक्रिया के तहत, किन किन अनुच्छेदों के तहत इनको शक्ति प्राप्त है, किस अनुच्छेद में किस चीज का वर्णन है, क्योंकि आप एग्जाम में कई बार फैक्चुअल क्वेश्चन के तहत अनुच्छेद के बारे में पूछा जाता है। 324 में भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना की बात की गई है। 325 में कहा गया है कि मतदान में मतदान में किसी भी प्रकार का धर्म, जाति, लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। और 300 आर्टिकल 326 में यह कहा गया है वयस्क मताधिकार के आधार पर वोटिंग होगी, मतदान में भाग वही लेगा जो वयस्क हो, जो व्यक्ति वयस्क हो। और वयस्कता की आयु कितनी निर्धारित की गई है हमारे भारत देश में, वो 18 वर्ष निर्धारित की गई है। इसके पहले मैंने आपको बताया कि इसके पहले 21 वर्ष आयु थी और उसको 18 वर्ष कब किया गया, तो इकसठवां संविधान संशोधन हुआ कब, 1988 में, जो इम्प्लीमेंट हुआ 89 में। उस समय से जो वयस्क मताधिकार की आयु थी वो 21 से घटा करके 18 वर्ष कर दी गई। अनुच्छेद 327, अनुच्छेद 327 में चुनाव संबंधी नियम बनाने की किसकी शक्ति, संसद की शक्ति। संसद को अगर लगता है कि हम निर्वाचन से संबंधित कोई नियम बनाना चाहिए, वो अब उपयोगी है, तो वो किस आर्टिकल के तहत बना सकते हैं, तो वो आर्टिकल 327 के तहत ऐसा कर सकती है। कौन? संसद। संसद को ये अधिकार दिया गया है अनुच्छेद 327 के अंतर्गत। 328 में ये कहा गया है कि अगर राज्य विधानमंडल चाहे कि हमको निर्वाचन से संबंधित कानून बनाने हैं, कुछ ऐसी सुधार की आवश्यकता महसूस हो रही है, तो विधानमंडल को ये शक्ति अनुच्छेद 328 के अंतर्गत दी गई है। अब हम देखते हैं आर्टिकल 329, निर्वाचन संबंधी मामले में हस्तक्षेप का निषेध। निर्वाचन संबंधी किन मामलों पर हस्तक्षेप नहीं करेगा कौन? न्यायालय, उसके बारे में बात की गई है। और किस आर्टिकल में? अनुच्छेद 329 में। तो न्यायालय परिसीमन के संबंध में, परिसीमन के मामले में हस्तक्षेप नहीं करेगी। परिसीमन में क्या होता है कि कई बार सीटों का आरक्षण होता है, वो चाहे शेड्यूल ट्राइब के लिए हो, शेड्यूल कास्ट के लिए हो, इन जो हमारी जनजातियां हैं उनके बारे में बात हो, तो परिसीमन आयोग जो आरक्षण करेगा उनके मामले में कौन न्यायालय में नहीं जाया जा सकता। निर्वाचन संबंधी मामले में न्यायालय में कोई हस्तक्षेप नहीं हो सकता। बाकी अगर आपको लगता है कि निर्वाचन में मतदान के समय किसी भी प्रकार का कोई अवैधानिक या किसी प्रकार का कोई गलत तरीके से चुनाव हुआ है, चाहे वो बूथ कैप्चरिंग जैसे मामले हों, इनको लेकर के आप न्यायालय में जा सकते हैं। ये हमने समझा इसके समस्त आर्टिकल्स के बारे में विस्तार से हमने देखा। अब हम आगे बढ़ते हैं। अन्य महत्वपूर्ण तत्व, भारत निर्वाचन आयोग को लेकर के अन्य कौन-कौन से महत्वपूर्ण तथ्य हैं, हम उनके बारे में देख लेते हैं। तो इनके मुख्यालय की अगर बात करें, मुख्यालय इसका कहाँ है, तो भारत निर्वाचन आयोग का मुख्यालय नई दिल्ली में है। प्रथम अध्यक्ष की अगर बात करें, पहले अध्यक्ष कौन थे, तो पहले अध्यक्ष सुकुमार सेन जी थे। वर्तमान मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है, तो वर्तमान में मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुशील चंद्रा जी हैं। और ये किस क्रम के हैं? सुशील चंद्रा जी चौबीसवें क्रम के हैं, इसके पहले सुनील अरोरा जी थे। अगर हम वरीयता क्रम की बात करें, क्योंकि हमारे संविधान में वरीयता एक हायरार्की की बात की गई है, जिसमें राष्ट्रपति पहले हायरार्की पे आते हैं, फिर उपराष्ट्रपति जी आते हैं, उन्हीं क्रम में वरीयता क्रम में निर्वाचन आयोग को रखा गया है नाइन ए के अंतर्गत। अन्य आयुक्त की अगर बात करें, क्योंकि हमने देखा कि भारत निर्वाचन आयोग एक तीन सदस्यीय निकाय है, तो एक तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त, और मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? सुशील चंद्रा जी, हमने बात करी ही, जिनका क्रम की अगर बात करें, क्योंकि एग्जाम में कई बार क्रम पूछा जाता है, चौबीसवें क्रम के हैं। अन्य आयुक्त इस समय वर्तमान में कौन है? तो वो राजीव कुमार जी हैं, और दूसरे जो हैं वो श्री अनूप चंद्र पांडे जी हैं। इनके बारे में जो ऐसे अध्यक्ष हैं, जो अन्य सदस्य हैं, इनके बारे में आप एग्जाम देने जाने से पहले एक बार अपडेट करंट डाटा चेक कर लें, क्योंकि इनका कार्यकाल खत्म होने के बाद ये बदलाव इनमें होता रहता है, ये बदलते रहते हैं। अब हम देखते हैं प्रथम महिला मुख्य चुनाव आयुक्त। प्रथम महिला मुख्य चुनाव आयुक्त बी एस रमा देवी जी रही हैं। प्रथम मुस्लिम चुनाव आयुक्त की बात करें तो शहाबुद्दीन याकूब कुरैशी जी प्रथम मुस्लिम चुनाव आयुक्त रहे हैं। रिपोर्ट की अगर बात करें, क्योंकि ये आयोग अगर कार्य करता है निर्वाचन से संबंधित, तो ये अपनी वार्षिक रिपोर्ट कहाँ रखेगा? ये वार्षिक रिपोर्ट अपनी संसद को सौंपता है। नोडल एजेंसी की अगर बात करें कि किस नोडल एजेंसी के तहत ये काम करता है, नोडल एजेंसी से मतलब कि जिसकी देखरेख में कोई आयोग, कोई संस्था काम करती है, तो निर्वाचन आयोग विधि एवं न्याय मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है। और जहां तक मुझे याद आ रहा है, अगर हम थोड़ा करंट की बात करें तो विधि एवं न्याय मंत्रालय के जो मंत्री हैं वो किरण रिजिजू जी हैं, किरण रिजिजू जी हैं। आप एक बार नाम चेक कर लीजिएगा मंत्री जी का। वेतन की अगर बात करें तो वेतन हमने देखा ही कि सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश हैं उनके समान वेतन होगा और उनका वेतन 2.5 लाख वर्तमान में है। यही वेतन निर्वाचन आयुक्त के, चाहे वो मुख्य निर्वाचन आयुक्त हों चाहे अन्य सदस्य हों, सेम उनका भी होगा। राष्ट्रीय मतदाता दिवस के बारे में हम बात करते हैं। तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो आप जानते हैं कि 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। और इसकी शुरुआत कब हुई? तो इसकी शुरुआत हुई 2011 में। 2011 में राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाने की शुरुआत हुई और ये 25 जनवरी को प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। अगर हम इसकी थीम की बात करें कि 2022 में इसकी क्या थीम रही, किसकी? भारत निर्वाचन आयोग का जो मतदाता दिवस मनाया जाता है, मतदाता दिवस की थीम थी चुनावों को समावेशी, सुगम और सहभागी बनाना। कई बार ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप इनका ध्यान रखें। अब हम देखते हैं भारत के राष्ट्रीय राजनीतिक दल। कुछ हम अन्य एक्स्ट्रा फैक्ट की चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि हमने आपको बताया, हमने पढ़ा ये कि भारत निर्वाचन आयोग का ही काम है कि वो राजनीतिक दलों जो राष्ट्रीय स्तर के कौन है, कौन राज्य स्तर के राजनीतिक दल हैं, इनके बारे में बात करता है। तो कौन-कौन से वर्तमान में राजनीतिक दल, राष्ट्रीय राजनीतिक दल हैं? बहुजन समाज पार्टी, बहन जी की पार्टी है ये, बहन मायावती जी की पार्टी। इस बार तो इनका कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं, इसमें बहुत सारी बातें भी उठी, उसके बारे में हालांकि हम लोग ध्यान नहीं देंगे। भारतीय जनता पार्टी इस समय तो सबसे व्यापक रूप से जो देश में राज कर रही है, शासन कर रही है, वो यही पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी। और अगर इसकी मुखिया की बात करें तो वो जेपी नड्डा जी हैं, जयप्रकाश, जगत प्रकाश नड्डा जी इनका नाम है। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी है, भारतीय कम्युनिस्ट मार्क्सवादी पार्टी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है और राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी और तृणमूल पार्टी दीदी जी की, और कौन सी दीदी? तो ममता दीदी। इसी तरह राहुल गांधी जी की पार्टी। ये कुल मिला के सात आठ राजनीतिक दल वर्तमान में हैं। अब हम देखते हैं अगला, ये एक महत्वपूर्ण, ये महत्वपूर्ण चीज है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ये क्योंकि कई बार समितियों को लेकर क्वेश्चन पूछे गए। के संथानम समिति, के संथानम समिति का गठन कब हुआ? तो 1962 में के संथानम समिति का गठन हुआ। और के संथानम समिति किससे थी? भ्रष्टाचार रोकने हेतु, निर्वाचन में भ्रष्टाचार को रोकने हेतु के संथानम समिति का गठन हुआ। और आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि इसका गठन कब हुआ, तो 1962 में। दूसरे बात करें दिनेश गोस्वामी समिति, दिनेश गोस्वामी समिति का गठन 1990 में हुआ और ये काहे से? निर्वाचन से में सुधार हो उसके बारे में बात करती। इंद्रजीत गुप्ता समिति ये 1998 में गठित हुई और इसका जो मेन उद्देश्य था, जो इसका मेन विषय था, मुख्य विषय था, वो चुनाव के लिए राज्य वित्त पोषण के बारे में बात करता था। तारकुंडे समिति, तारकुंडे समिति का गठन उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और ये चुनाव खर्च के बारे में बात करने वाली समिति थी, उसके बारे में इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी, चर्चा करी। लिंगदोह समिति ये 2005 में गठित हुई और छात्र संघ चुनाव में कैसे सुधार हों इनके बारे में इन्होंने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करी। तो साथियों, आज हमने देखा भारत निर्वाचन आयोग के बारे में, हमने विस्तार से पढ़ा कि भारत निर्वाचन आयोग कैसी संस्था है, इसका काम क्या है, इसके संवैधानिक प्रावधान क्या हैं और इसकी प्रासंगिकता क्या है। हमने इन सब के बारे में आज चर्चा करी। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये आपको क्लास, ये आपको लेक्चर आपकी तैयारी में एक महत्वपूर्ण सहयोग प्रदान करने में सफल रहा होगा। साथियों, आप जुड़े रहें Competition Community की टीम के साथ। अब हम कल मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ, और उसमें हम देखेंगे राज्य निर्वाचन आयोग और साथ में मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग के बारे में भी हम बात करेंगे। आप पढ़ते रहें, अपनी तैयारी में और निखार लाते रहें और जुड़े रहें Competition Community की टीम के साथ, हमारे साथ जुड़े रहें आप। तब तक के लिए आपको नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।